मुद्दा है जो बेंकिंग फ्राड होते हैं जो किसी भी प्रकार से आपके खाते से पैसा निकाल लिया जाता है ट्रांजेक्शन करवा लिया जाते हैं कुछ लालच देकर उस प्रकार की इस्तिती में क्या करें उसके लिए एक बड़ी अच्छी तातकालिक विवस्ता है जो बहुत कम लोगों को भी मालूम है इसमें MHA ने एक नंबर जारी किया है ये नंबर मैं आपको कई बार दो या तीन बार रिपीट करूँगा 155-260 ये नंबर है 155-260 फोन नंबर है ये 155-207 ये नंबर को नोट डाउन करके रखिए कभी भी किसी भी कारणवश अगर कोई फ्राड होता है आपके साथ तो ततकाल इस नंबर पर फोन लगाईए उस रेइस्टर नंबर से जो रेइस्टर नंबर बेंकिंग में बेंकिंग के ट्रांजेक्शन के लिए आपने रेइस्टर किया हुआ है उस नंबर से आप फोन लगाएंगे तभी काम हो पाएगा यह आवश्चा के ध्यान रखिए कि आपको जो आपका फोन मुबाइल नंबर है या जो भी आपका फोन नंबर है जो banking के transaction के लिए, किसी प्रगार के banking transaction के लिए registered है, उस number से आप ये 155-260 number पर phone लगाईए, आप फोन लगाएंगे तो ये अभी MP और 36 गड़ के लिए कारे कर रहा है, आप से, चुकि अपन MP में हैं, तो MP पूछा जाएगा, जब MP का आप बताएंगे तो आप से कुछ जानकर आप बता सकते हैं, पिन वगेरा आप बिल्कुल मत बताईए, क्योंकि इस तरह के number का कोई दूसरा जहां सा देके आप से पिन वगेरा भी पूछ सकता है, तो एक तो ये number आप विशेस रूप से ध्यान रखिए, जब आप ये बता देंगे, तो ये विवस्ता इस प्रकार स के portal है, ये सब इस से जुड़े हुए है, ततकाल आपका message, इन सभी banking संस्थानों को चला जाता है, banking agencies को चला जाता है, क्योंकि जब fraud होता है, एक bank से दूसरे bank के में transaction होने में थोड़ा time लगता है, ये bank अपनी formality करता है, फिर वो दूसरे को transfer करता है, फिर वो bank करता है, आपका पैसा उस पूरे route में कहीं भी रुख जाएगा, अगर माली जे एक bank से चल दिया है, दूसरे bank तक जाने के लिए तो उस route पर रोख दिया जाएगा, आपका पैसा आपको वापस आ जाएगा, मैं आपकी जानकरी में रखना चाहूंगा कि इस नंबर के आने से रुपए वापस कराए गए हैं, MHA द्वारा और साइबर पुलिस द्वारा, करोड़ो रुपए वापस हुए हैं, लोगों को ये मालूम नहीं है, 155-260 ये एक ऐसा नंबर है, इसमें आप इसको जरूर रखिए, विदिन 24 आवर्स अगर आप बताएंगे, तो 100% आपका प इस पोर्टल पर आप अपनी एप्लिकेशन, अपनी शिकाहत दर्ज कर दें, वो पोर्टल एक्टिव होके सारी सारी सर्च करता है, सारा सब कुछ निकालता है, और उसके बाद में आपके पैसे वापस करानी की प्रक्रिय होती है, या फिर उन्हों को आइडेंटिफाई कर आता जरने बाता सिकी